So guys, welcome to candlestick mastery course and ये इस सीरीज का पांचवा वीडियो। इससे पहले मैं ऑलरेडी फोर वीडियो को अपलोड कर चुका हूँ इस सीरीज के अंदर। एंड इस सीरीज के अंदर हम कैंडल स्टिक्स को बेसिक से लगाकर एडवांस में सीखते हैं, जहाँ पर मैं प्रॉपर स्ट्रेटजी बनाकर आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। बहुत सारा प्रीमियम कंटेंट आप लोगों के साथ मैं शेयर करता हूँ, ठीक है। एंड सो हम पांचवें वीडियो तक पहुंच चुके हैं। चार वीडियो अगर अभी तक आपने नहीं देखे तो एक बार ज़रूर जाके चेकआउट कीजिएगा, जहां पर मैंने हैमर की स्ट्रेटजी आपके साथ शेयर की, शूटिंग स्टार वाली मैं शेयर कर चुका हूं। इसके अलावा जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो सारी चीज़ें मैं कवर कर चुका हूं, ठीक है। तो पहले उन वीडियो को देखने के बाद आप अगर इस वीडियो को देखोगे तो आपको सारी चीज़ें ईजिली समझ में आएगी और आने वाले वीडियोज़ को अगर बाद में देखोगे तो आपको ईजिली सारी चीज़ें समझ में आने वाली, ठीक है। तो अगर आप यार चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ताकि जब भी मैं इस सीरीज का नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ तब आप उन चीज़ों को देख पाओ टाइम पे और देखने के बाद सारी चीज़ों को इंप्लीमेंट कर पाओ, ठीक है। तो अभी आप बिना टाइम वेस्ट के इस वीडियो को करते हैं हम स्टार्ट। ओके सो सो आज की इस वीडियो में जो हम बात करने वाले हैं वो है Marubozu कैंडल के बारे में। ये भी एक Single Candlestick pattern होता है एंड मैं नेक्स्ट स्लाइड को चेंज कर लेता हूँ यहाँ पर। तो इस वीडियो के अंदर जो हम बात करने वाले हैं वो है Marubozu कैंडल। यहाँ पर ऑलरेडी आपको पता है कि हम Single Candlestick pattern अभी पढ़ रहे हैं, जहाँ पर जो भी एक कैंडल जिससे हम कंफर्मेशन लेकर ट्रेड कर सकते हैं उन्हें Single Candlestick pattern कहा जाता है। और उन अभी हम सारे वही स्टडी कर रहे हैं। ऑलरेडी दो से दो मैं ऑलरेडी कवर कर चुका हूँ Single Candlestick pattern. ये उसी उसी के लाइन में ये तीसरा वीडियो है, ठीक है। तो तीसरी candlestick pattern को मैं यहाँ पर कवर करने वाला हूँ। प्रॉपर स्ट्रेटजी आपको दूंगा, कहाँ पर आपको ट्रेड करना चाहिए Marubozu के बिहाफ पर, कब आपको अवॉइड करना चाहिए, कौन सा टाइम फ्रेम हो सकता है एंड कौन सा एरिया हो सकता है जहाँ पर आपको बिल्कुल फोकस के साथ ट्रेड ले सकते हो, काफ़ी अच्छा पैसा आपका कहाँ पर बनेगा, कहाँ पर आपको ट्रैप किया जा सकता है, सारी चीज़ें हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। कंप्लीट स्ट्रेटजी प्लस कहाँ करना है, कहाँ नहीं करना, अप्लाई करना नहीं करना, सब कुछ हम डिटेल में बात करेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो के अंदर जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो है Marubozu कैंडल। यानी कि Marubozu कैंडल क्या होता है बेसिकली, अगर ये पता है नहीं है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। Marubozu बेसिकली वो कैंडल होती है जो कि एक सिंगल बॉडी वाली कैंडल देखने को मिलती है, जहां पर इसकी वीक होती है या फिर नहीं होती है। जनरली Marubozu कैंडल के अंदर एक भी वीक हमको नहीं देखने को मिलती, बड़ी बॉडी हमको देखने को मिलती है, बड़ी बड़ी कैंडल्स हमको जहां पर देखने को मिलती है उनको जनरली कहा जाता है Marubozu कैंडल। या तो वो ग्रीन हो सकती है या फिर रेड हो सकती है, जहाँ पर वीक बहुत मिनिमम या फिर बहुत छोटी सी होगी या फिर बिल्कुल नहीं होगी, ज़्यादातर चांस में नहीं होती है और कहीं पर होती है तो वो बिल्कुल छोटी सी होती है, उनको बताया जाता है Marubozu कैंडल। जहाँ पर मैंने दो एग्जाम्पल यहाँ पर दिए, एक हो गया बुलिश Marubozu कैंडल किस टाइप की होती है, ग्रीन कैंडल की, ग्रीन कैंडल की सॉरी ग्रीन कलर की देखने को मिलेगी, जहां पर इसका ओपनिंग प्राइस और लो प्राइस सेम है और इसकी जो क्लोजिंग प्राइस है और इसका जो हाई है वो दोनों सेम है, ठीक है। ये चीज़ आपको पता रखनी है कि जो ग्रीन कलर की होगी वो हमेशा ऊपर की तरफ प्राइस, मतलब बुलिश जो बायर्स है वो ज़्यादा अग्रेसिव होंगे। और सेम इसके कंपैरिजन में अगर मैं बेरिश Marubozu की बात करूँ तो बेरिश Marubozu के अंदर क्या होगा, एक बड़ी सी रेड कैंडल देखने को मिलेगी जहाँ पर इसकी ओपनिंग प्राइस और हाई प्राइस दोनों सेम होगी एंड इसकी जो क्लोजिंग प्राइस है और लो प्राइस वो है वो यहाँ पर सेम होगी, ठीक है। इस टाइप की जब बड़ी बड़ी कैंडल्स हमको चार्ट के ऊपर देखने को मिलती है किसी भी आ, किसी भी टाइम फ्रेम के आ, किसी भी टाइम फ्रेम पर, तो वहाँ पर उनको हम बोले बोलते हैं Marubozu कैंडल, उनको नाम दिया जाता है। बेसिकली ये जाप, जापानीज नाम है, इसकी बेसिक जो डिटेल है वो हम आगे वाली नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट स्लाइड को यहाँ पर मैं आ, लगा लेता हूँ। ओके, सो Marubozu के हम बारे में पढ़े तो थोड़ा सा इसके बारे में जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी, ये होता क्या है, इसका नाम याद रखना ज़रूरी या फिर नहीं ज़रूरी आपको आने वाले टाइम में पता चल जाएगा, ठीक है। ओके, सो सबसे पहला जो पॉइंट है, Marubozu is is a Japan Japanese word for dominance. इसका मतलब क्या हुआ, ये Marubozu जो वर्ड आया वो आया जापान जापान से। जापान से मतलब उन जापानीज में, जापान में जो Marubozu का मतलब होता है वो होता है डोमिनेंस, यानी कि जो डोमिनेट करता है, जो किसी भी चीज़ों में अग्रेसिव होकर आगे जब जो जो फाइनल रिजल्ट जिसका होता है, जैसे कि हम बात कर रहे हैं यहाँ पर कैंडल का, तो बेरिश और बुलिश जो दोनों में जो जीतेगा उसको वो डोमिनेंस करेगा और उसको हम बोलते हैं Marubozu, ठीक है। जापानीज वर्ड में इसका Marubozu नाम है, हिंदी में हम जनरली इंग्लिश में जो हम कहते हैं उसको डोमिनेंस, उसका जो मतलब निकलता है, ठीक है। तो हमको इतना ज़्यादा हिस्ट्री से इतना कोई मतलब नहीं, हमको चीज़ चीज़ों को पढ़ना है, समझना है, साइकोलॉजी समझनी है, वो मैं अभी आपको समझाऊंगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, इस नेक्स्ट पॉइंट क्या है, these are extremely powerful candle, ठीक है। ये जो कैंडल होती है बहुत ज़्यादा पावरफुल होती है, यानी कि इसमें बहुत ज़्यादा पावर होता है, किसी एक पार्टी का बहुत ज़्यादा पावर होता है, या तो बहुत ज़्यादा सेलर्स अग्रेसिव होंगे। अगर रेड कैंडल दिखेगी, बेरिश कैंडल दिखेगी, तो यानी कि सेलर बहुत ज़्यादा अग्रेसिव है, बहुत ज़्यादा अग्रेसिवली वो सेल कर रहे हैं। अगर ग्रीन कैंडल दिख रही है, बुलिश कैंडल दिख रही है, इसका मतलब क्या है, बायर्स बहुत ज़्यादा अग्रेसिव है, प्राइस को वो कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ लेके जा रहे हैं, ठीक है। तो दोनों में हमको क्या दिख रहा है, एक पावरफुल पावर दिख रहा है हमको, पावरफुल कैंडल दिख रही है। प्लस इनके साथ अगर हमको वॉल्यूम और देखने को मिलता है तो अगेन हमको और बड़ा कन्विक्शन आएगा और ज़्यादा कन्विक्शन आएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट को डिस्कस कर लेते हैं। दे है आ ये तो बेसिक चीज़ें जो मैं आपको बता चुका हूँ। They have long body and small और नो शेडो, ये मैं आपको बता चुका हूँ जिनके नीचे में या तो बड़ी सी बॉडी होगी जो कि हमको देखने को मिल रही है, उसके अलावा इनमें शेडो बिल्कुल भी नहीं होगी, या फिर होगी तो बहुत छोटी सी होगी या फिर न के बराबर होगी, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट पॉइंट है ग्रीन कलर, ये बेसिक सा डिटेल है। When a green Marubozu candle is formed it means the stock opens at a certain level and kept rising without falling down, यानी कि वो बिना गिरे कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ जा रहा है और ऊपर में ही जहाँ पर जो हाई लगा है वहीं के आसपास क्लोजिंग दे रहा है, तो वो ग्रीन कलर की कैंडल बनेगी, Marubozu बनेगी। तो ये बेसिक सी डिटेल है जो कि मैं ऑलरेडी आपको दिखा चुका हूँ, ठीक है। इसमें कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि इसमें वॉल्यूम अगर हमको देखने को मिलता है, यानी कि जब Marubozu कैंडल बन रही है, कोई बड़ी ग्रीन कैंडल या रेड कैंडल बन रही है और वहाँ पर हैवी वॉल्यूम हमको देखने को मिल रहा है, अच्छा वॉल्यूम देखने को मिल रहा है as compare to previous previous candles volume, तो वहाँ पर हमको एक ज़्यादा कन्विक्शन आएगा, ज़्यादा कॉन्फिडेंस से हम उसको ट्रेड कर पाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट स्लाइड में लगा लेता हूँ।
ओके, सो अब हम यहाँ पर समझने वाले हैं psychology behind the Marubozu candlestick pattern. ठीक है, ये जो पूरा candlestick pattern बन रहा है Marubozu का, big green candle big red candle, इसके पीछे की साइकोलॉजी क्या है वो हमको थोड़ा सा अगर हम समझ गए तो इसको ट्रेड करना काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाएगा। ठीक है, ये पॉइंट हम डिस्कस करते हैं। ओके, तो सबसे पहले मैं अगर एक कैंडल यहाँ पर बनाऊँ, ठीक है, अगर मैं एक सिंपल कैंडल यहाँ पर बनाता हूँ, ओके, मान लेते हैं कि ये कैंडल है ग्रीन, ठीक, ग्रीन मतलब क्या हुआ कि यानी कि प्राइस ओपन कहाँ पे हुई, नीचे हुई, हाई लो भी इसने नीचे ही लगाया, क्लोज कहाँ हुई, ऊपर की तरफ हुई, सी एंड इसने जो हाई लगाया वो भी ऊपर की तरफ लगाया। ठीक है, तो यानी कि यहाँ पर क्लोज है, यहाँ पर ग्रीन है। तो अब यहाँ पर आपको समझना है कि जब बायर्स यहाँ से मॉर्निंग में स्टार्ट किया उन्होंने प्राइस को ऊपर ले जाना, ठीक है, प्राइस कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ लेके गए, जब सेलर्स अग्रेसिव, सेलर को नीचे मौका ही नहीं दिया, एक्चुअली यहाँ पर सेलर्स को मौका ही नहीं दिया कि वो प्राइस को नीचे ले लेके आए, एंड बायर्स हमेशा अग्रेसिव रहे पूरे। ये, ये जो कैंडल आपको बन रही है एक पीरियड ऑफ टाइम की, या तो पंद्रह मिनट की हो सकती है, daily time frame, weekly time frame, किसी भी एक टाइम फ्रेम की ये कैंडल है, तो उस पूरे टाइम फ्रेम के अंदर सेलर्स को ये टाइम नहीं मिला है कि वो मार्केट को नीचे लेके आए या फिर उसको जो पर्टिकुलर स्टॉक है वगैरह कुछ भी एसेट है तो उसको वो नीचे लेके आए उस सिक्योरिटी को, तो उसको टाइम नहीं मिला, उसको टाइम ही नहीं दिया गया, बायर्स कंप्लीटली ही अग्रेसिव रहे। तो इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पर जो है एक बहुत पावरफुल कैंडल हमको देखने को मिली। यहाँ पर इसमें सबसे ज़्यादा पावर इसी candlestick pattern के अंदर होता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा पावरफुल होती है। अगर इसके साथ वॉल्यूम भी हमको नीचे में अगर अच्छा वॉल्यूम हमको देखने को मिल जाता है, एक बड़ा सा वॉल्यूम, वॉल्यूम कैंडल भी देखने को मिल जाती है इसके साथ में, तो यानी कि बड़ी पार्टी यहाँ पर इन्वॉल्व है, बड़ी पार्टी यानी कि बड़ा पैसा यहाँ पर लग रहा है, उसकी वजह से प्राइस ऊपर की तरफ जा रही है। सेम कंपेयर टू अगर यहाँ पर एक बड़ी रेड कैंडल बनती है तो उसका मतलब भी सेम हुआ। रे, रेड कैंडल मतलब प्राइस ओपन ऊपर हुई, ओपन ऊपर हुई, क्लोज नीचे हुई, एंड नीचे में अगर हैवी वॉल्यूम हमको देखने को मिल रहा है, इसका मतलब है कि प्राइस जो है यहाँ पर सेलर्स कंटिन्यूसली अग्रेसिव है, सिर्फ एक साइड में जो है ट्रेंड चल रहा है, यानी कि या तो बायर्स लेके जाएंगे उसको ऊपर की तरफ, या फिर अगर वो रेड कैंडल बन रही है तो वो सेलर्स उसको नीचे की तरफ लेके जाएंगे। ठीक है, अगर ये candlestick pattern अगर सही जगह पर, सही टाइम फ्रेम पर और सही जगह पर अगर आप इसको आइडेंटिफाई कर सकते हो तो काफ़ी अच्छा पैसा आप इससे बना सकते हो। इस candlestick pattern को ट्रेड करके इसके बाद जो नेक्स्ट कैंडल स्टिक बनेगी उससे आप जो एक अच्छा पैसा इसमें बना सकते हो। ठीक है, इसको ट्रेड करके काफ़ी ईजिली इसको ट्रेड कर पाओगे। ठीक है, वो स्ट्रेटेजी क्या है, स्ट्रेटेजी अभी मैं आपको बनाकर आपके सामने शेयर करूंगा, जैसे कि मैंने प्रीवियस दो वीडियो के अंदर आपको बना के दिखाई, अप्लाई करके दिखाई, एंड वो सारी चीज़ें आपने प्रीवियस वीडियो देखा है तो आपको इजीली समझ में आएगा, नहीं अगर नहीं देखा तो डेफिनेटली मैं समझाऊंगा। उसके बाद आप इस वीडियो के बाद में जाके आप उन दोनों वीडियोस को, जो चारों वीडियोस अपलोड हुए उन चारों वीडियोस को देख सकते हो। ठीक है, ओके, तो चलिए मैं इसकी नेक्स्ट स्लाइड लगा लेता हूँ। आई होप कि साइकोलॉजी पॉइंट थोड़ा सा क्लियर होगा कि यहाँ पर कौन अग्रेसिव है ये पता करना। इस कैंडल के अंदर ग्रीन के अंदर सिंपल दिख रहा है बायर्स अग्रेसिव है, रेड कैंडल के अंदर सिंपल दिख रहा है कि सेलर्स अग्रेसिव है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट स्लाइड में इसकी लगा लेता हूँ। ओके, जो नेक्स्ट स्लाइड है वो हम देख लें। अब थोड़ा सा ओके, इस नेक्स्ट स्लाइड के अंदर आप देखोगे तो यहाँ पर हमको एक एग्जांपल मैंने आपको यहाँ पर दिखाया है, तो इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं, ठीक है। इस स्लाइड के अंदर आप देखोगे तो यहाँ पर मेन ट्रेंड आप देखोगे, ट्रेंड क्या है, नेगेटिव ट्रेंड आ रहा है, प्राइस नीचे की तरफ आ रही है और यहाँ पर एक एक सर्टन एक इंपॉर्टेंट लेवल के आसपास मुझे एक बड़ी सी रेड कैंडल देखने को मिल रही है, ठीक है। यहाँ पर एक बहुत बड़ी रेड कैंडल जहाँ पर ओपनिंग प्राइस इसकी और हाई प्राइस दोनों ही सेम है, ओपनिंग और हाई। एंड नीचे में देखोगे क्लोजिंग, इस इसी कैंडल की क्लोजिंग और इसका जो लो है वो दोनों सेम है, यानी कि एक बहुत बड़ी Marubozu कैंडल देखने को मिली है। और उसके बाद देखोगे प्राइस कंटिन्यूसली नीचे की तरफ आई है, उसके बाद फिर से ऊपर फिर से नीचे ऐसे चल रही है, ठीक है। यानी कि एक सही जगह पर एक शानदार Marubozu कैंडल मिली और उसके बाद देख सकते हो कंटिन्यूसली वो डाउन ट्रेंड स्टार्ट हो गया और वहाँ से कंटिन्यूसली हमको सेलिंग देखने को मिली, ठीक है। तो आपको आइडेंटिफाई करना, अब इसमें स्ट्रेटेजी कैसे बनाएंगे वो हम नेक्स्ट स्लाइड में देखेंगे। तो यहाँ पर I hope कि एग्जाम्पल आपको समझ में आया होगा ही एक बड़ी सी रेड कैंडल जिसकी ओपनिंग और हाई प्राइस सेम है और क्लोजिंग और लो प्राइस सेम है, यानी कि ऊपर में कोई वीक नहीं है। बेसिकली आपको देखना है कि किसी कैंडल के अंदर वीक नहीं होनी चाहिए और एक जो as compare to previous some candles एक बड़ी कैंडल होनी चाहिए उसके कंपैरिजन में। जैसे कि इससे पहले कि अगर आप कुछ कैंडल्स देखोगे, एक बार मैं रिमूव कर देता हूँ। Marubozu का मतलब क्या होता है, एक्चुअल मतलब आपको समझना है कि प्रीवियस जो कैंडल है उसके कंपैरिजन में एक बहुत बड़ी पावरफुल कैंडल हमको देखने को मिली है। एंड उसके बाद आप देखना है कि उसके अंदर लो और हाई सेम होने, मतलब कि कोई वीक नहीं होनी चाहिए। यहाँ पर देखोगे प्रीवियस कैंडल्स के अंदर, जैसे मैं आपको दिखाऊं थोड़ा सा, ओके सो यहाँ पर अगर आप देखोगे इस लेवल के आसपास पहले एक बड़ी कैंडल थी, फिर धीरे कैंडल देखो कि कैंडल की साइज देखो छोटी हो गई, छोटी हो गई, फिर थोड़ी सी छोटी, यहाँ पर एक छोटी सी हाई वॉलेटिलिटी कैंडल, उसके बाद एक बड़ी रेड कैंडल, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो प्रीवियस कुछ कैंडल्स के कंपैरिजन में देखोगे तो एक बड़ी रेड कैंडल देखने को मिली। यहाँ पर एक चीज़ दिख रहा है कि पावर के साथ सेलर्स यहाँ पर अग्रेसिव हुए और उसके बाद वो प्राइस को नीचे ले जाना चाहते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट कैंडल से देखोगे तो प्राइस कंटिन्यूसली नीचे की तरफ आई है, ठीक है। नेक्स्ट कैंडल से अगर आप नोटिस करोगे तो प्राइस कंटिन्यूसली नीचे की तरफ आ रही है। इसका मतलब हुआ कि यहाँ पर जो है सेलर्स अग्रेसिव और प्राइस नीचे आ सकते हैं, तो हम यहाँ पर सेल साइड ट्रेड ले सकते हैं, ठीक है। I hope कि ये एग्जाम्पल आपको समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट स्लाइड अब लगा लेते हैं। ओके सो नाउ अब हम आ चुके हैं Marubozu की स्ट्रेटजी के ऊपर, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्लाइड है ये वाली, आपको आसानी से थोड़ा आराम से समझना है ताकि आप चीज़ों को ईजिली समझ पाओगे तो आप इसको अप्लाई भी कर पाओगे, ठीक है। ओके सो अब हम बनाने वाले Marubozu candlestick pattern जो है उसकी स्ट्रेटजी किस तरीके से हम यूज़ करेंगे। तो किसी भी स्ट्रेटजी को बनाने से पहले हमको तीन चीज़ें ध्यान रखनी होती है उस स्ट्रेटजी के अंदर कि हमारे एंट्री पॉइंट क्या होगा, स्टॉप लॉस क्या होगा और टारगेट क्या होगा। और ये तीनों चीज़ें आपको कब पता होनी चाहिए, किसी भी ट्रेड को एग्जीक्यूट करने से पहले, यानी कि ट्रेड लेने से पहले आपको पता होना चाहिए कि आपका एंट्री पॉइंट क्या है, आपका स्टॉप लॉस क्या है एंड आपका टारगेट क्या है। तीनों चीज़ें आपको ट्रेड लेने से पहले आपको पता होना चाहिए। ऐसा नहीं कि लेने के बाद आप सोच रहे हो कि मेरा स्टॉप लॉस कहाँ लगाऊँ, टारगेट कहाँ लगाऊँ एंड एंट्री कहाँ लो, तो ये चीज़ें काम नहीं करेगी, आपको पहले ही पता होना चाहिए। तो वो स्ट्रेटजी, वो तीनों चीज़ें अभी हम फाइंड आउट करेंगे इसके अंदर कि हम किस तरीके से उसको जो है एंट्री स्टॉप लॉस टारगेट हम आइडेंटिफाई कर पाए, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ओके, तो स्ट्रेटजी हम सबसे पहले बना लेते हैं इसकी, किस तरीके से हम इसको यूज़ करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं क्लीन कर लेता हूँ बोर्ड को। ओके, सबसे पहले क्या चाहिए हमको, आ, सबसे पहले हम बुलिश के लिए देखेंगे, उसके बाद हम बेरिश के लिए देखेंगे, ठीक है। तो बुलिश के लिए देखो, सबसे पहले जो तीन टाइप के ट्रेंड होते हैं। ट्रेंड कैसे होता है, एक तो चल रहा है अप ट्रेंड, एक चल रहा है डाउन, एक चल रहा है साइडवेज ट्रेंड और एक चल रहा है डाउन ट्रेंड, ठीक है। तीन टाइप के ट्रेंड होंगे, तो कौन से ट्रेंड के अंदर कौन सी स्ट्रेटजी हम यूज़ करेंगे, ठीक है। तो अगर प्राइस में अप ट्रेंड चल रहा है तो हम यूज़ करेंगे बुलिश वाली, ठीक है। बुलिश जो बुलिश Marubozu कैंडल स्टिक जो पैटर्न है उसको हम यूज़ करेंगे किसके अंदर, अप ट्रेंड के अंदर। एंड डाउन ट्रेंड के अंदर हम यूज़ करने वाले हैं बेरिश, इसके अंदर भी B bullish and bearish. And जो साइडवेज ट्रेंड है इसके अंदर हम दोनों को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। साइडवेज से इसके अंदर ऑलमोस्ट हम दोनों को यूज़ कर सकते हैं, पर ज़्यादा फोकस करना है कि अगर मार्केट अप ट्रेंड के अंदर कोई भी stock particular period of time के लिए अप ट्रेंड के अंदर है, कोई भी करेंसी अप ट्रेंड के अंदर फॉरेक्स के अंदर ट्रेड करते हो तो करेंसी कुछ भी अप ट्रेंड के अंदर अगर दिख रहा है, क्रिप्टो हो गया कुछ भी हो गया, तो वहाँ पर हम बुलिश अगर Marubozu कैंडल दिखेगी तो हम बाय के लिए प्लान करेंगे। एंड कोई डाउन ट्रेंड के अंदर दिख रहा है तो वहाँ पर अगर बेरिश Marubozu कैंडल दिखेगी तो हम सेल के लिए प्लान करेंगे। और साइडवेज एक रेंज के बीच में ट्रेड है तो वहाँ पर हम दोनों को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। चलिए ये चीज़ आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। अब हम देखते हैं कि इसको मैं क्लीन कर देता हूँ, अब किस तरीके से हम इसको यूज़ करेंगे, ठीक है। एंट्री स्टॉप लॉस टारगेट वो हम डिसाइड कर लेते हैं। देखो सबसे पहले मैं बाय के लिए बताऊंगा, उसके बाद सेल के लिए देख लेंगे, ठीक है। जैसे कि मान लेते हैं कि एक अप ट्रेंड चल रहा है यहाँ पर, ओके, अप ट्रेंड चल रहा है इस तरीके से, तो आपको Marubozu कैंडल को कहाँ पर फाइंड आउट करना है, ठीक है, कहाँ पर आप फाइंड आउट करोगे एंड किस तरीके से आप उसको ट्रेड करोगे, ठीक है। तो अगर प्राइस इस स्विंग लो के आसपास, यानी कि जो भी लेटेस्ट स्विंग लो बनेंगे उन स्विंग लो के आसपास अगर आपको कहीं पर एक बड़ी सी Marubozu कैंडल, एक ग्रीन कैंडल यहाँ पर देखने को मिलती है, ठीक है, बड़ी सी Marubozu कैंडल इस लेवल के आसपास बनती है यहाँ पर कहीं, तो यहाँ पर हम बाय कर सकते हैं। स्टॉप लॉस इसी कैंडल के लो के नीचे रहेगा, एंट्री आपकी इसी कैंडल के हाई के ऊपर रहेगी एंड टारगेट 1:2 रहेगा, ठीक है। चलिए मैं इसको थोड़ा सा और अच्छे से एक्सप्लेन कर लेता हूँ, इसको मैं क्लीन कर देता हूँ। ओके ओके, तो इस तरीके से देखो ये प्राइस ऊपर की आई, ये नीचे आई एंड इस लेवल के आसपास एक बड़ी सी Marubozu कैंडल बनी, ठीक है, ये एक बड़ी सी Marubozu कैंडल बनी एंड तो हमारी एंट्री प्राइस इसी के लो के नीचे यहाँ पर, सॉरी इस ये मेरा स्टॉप लॉस एस एल, ठीक है, और ये मेरा एंट्री पॉइंट यहाँ पर ई लगा लेता हूँ एंट्री पॉइंट, और यहाँ से प्राइस ऊपर जब जाएगी यहाँ तक, तो ये मेरा टारगेट होगा इसका वन इस टू टू, यहाँ पर मेरा हो जाएगा टी टारगेट। तो मान लेते हैं कि ये जो पूरी कैंडल है, इस कैंडल की रेंज अगर मैं बात करूँ, मान लेते हैं कि इस पूरी कैंडल की रेंज है दस पॉइंट की, दस रुपये की नहीं, दस पॉइंट की या फिर दस रुपये की एक ही बात है। तो दस रुपये की या फिर दस पॉइंट की अगर इसकी रेंज है तो मेरा टारगेट होगा, मेरा जो रिस्क टू रिवॉर्ड होना चाहिए वो होना चाहिए minimum one is to two. R is to R यानी कि रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो क्या होगा, वन इस टू टू मिनिमम अपना होना ही चाहिए। इससे कम अगर रिस्क टू रिवॉर्ड बनता है तो हम उस ट्रेड को नहीं करेंगे, अवॉइड करेंगे, ठीक है। तो वन इस टू टू अगर मेरा यहाँ पर बन रहा है तो हम इसको ट्रेड को ले सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दस रुपये का अगर मेरा यहाँ पर रिस्क है, अगर मेरा स्टॉप लॉस हिट होता है, मुझे अगर दस रुपये का लॉस होगा तो इसके बदले मुझे टारगेट, मेरा जो टारगेट रहेगा वो होगा टेन इंटू टू, ठीक है। टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आएगा हमारा ट्वेंटी, ठीक है। तो ट्वेंटी रुपीज़ मेरा टारगेट होगा। तो यहाँ से जहाँ कहीं भी अगर ट्वेंटी रुपीज़ बनता है तो वहाँ पर मैं अपना प्रॉफिट बुक करने की कोशिश करूँगा, ठीक है। एक स्ट्रेटजी ये हो गई, ठीक है, ये हो गई बाय के लिए। अब ये सेम स्ट्रेटजी सेल के लिए अप्लाई करेंगे। सेल के लिए किस तरीके से होगा एक बार मैं आपको बनाकर दिखा देता हूँ। ओके, सेल के लिए आएगा, प्राइस जब नीचे की तरफ आएगी फिर जब ऊपर की तरफ आएगी और डाउन ट्रेंड चल रहा होगा तो यहाँ का ही अगर मुझे एक बड़ी सी मोरू बेरिश Marubozu देखने को मिलती है तो यहाँ पर मैं सेल के लिए प्लान करूँगा। स्टॉप लॉस रहेगा आपका इसी कैंडल के, सॉरी स्टॉप लॉस रहेगा इसी कैंडल के हाई के ऊपर, यानी कि एसएल यहाँ पर रहेगा। एंट्री प्राइस आपका समवेयर अराउंड इसी कैंडल के लो अगर ब्रेक होता है, इस कैंडल का लो ब्रेक होता है नेक्स्ट कैंडल के अंदर, ठीक है। ये जो कंप्लीट कैंडल बन गई इस कैंडल के अंदर नहीं, इसके बाद जो Marubozu के बाद बनने वाली नेक्स्ट कैंडल के अंदर अगर इसका लो ब्रेक होता है तो I am going to enter, ठीक है। यहाँ पर हम सेल करेंगे, ठीक है, यहाँ पर हम सेल करेंगे, टारगेट रहेगा नीचे तक वन इस टू टू, ठीक है। वन इस टू टू यानी कि यहाँ से अगर मैं बात करूँ तो अगर ये कैंडल का जो डिफरेंस है बीस पॉइंट का है, इस कैंडल में जो स्टॉप लॉस हिट होगा, अगर मुझे बीस रुपये का लॉस होगा तो मेरा टारगेट होगा फोर्टी रुपीज़ का, ठीक है। इस तरीके से हमको वन इस टू टू के लिए प्लान करना है, ठीक है। ये हो गई एक स्ट्रेटजी, ठीक है। सेल और बाय के लिए दोनों में सेम स्ट्रेटजी है। सेल के लिए हम देख रहे हैं डाउन ट्रेंड के अंदर, बाय के लिए देख रहे हैं हम अप ट्रेंड के अंदर, ठीक है। साइडवेज ट्रेंड के अंदर सेम चीज़ अप्लाई हो जाएगी। अगेन मैं दिखा देता हूँ साइडवेज ट्रेंड में किस तरीके से हम काम करेंगे। जैसे कि मान लेते हैं कि प्राइस एक पीरियड ऑफ टाइम के लिए रेंज में चल रही है एंड ओके ये इस तरीके से, ठीक है। तो हम बाय के लिए देखेंगे, अगर यहाँ पर कहीं मुझे ग्रीन कैंडल दिखती है, इसी Marubozu ग्रीन कैंडल दिखती है इस लेवल के आसपास, तो हम बाय के लिए प्लान करेंगे। नीचे में यहाँ पर ग्रीन कैंडल चाहिए, इस सर्कल जो मैंने बनाया यहाँ पर, एंड सेम चीज़ सेल के लिए प्लान करेंगे। यहाँ पर ऊपर में रेजिस्टेंस लेवल के आसपास एक बड़ी सी रेड कैंडल बनती है, तो यहाँ पर हम सेल के लिए प्लान करेंगे। टारगेट सेम नीचे की तरफ सपोर्ट के आसपास हमारा टारगेट होगा। इस तरीके से हमको उसको प्लान करना है, ठीक है। तो तीन चीज़ें आपकी क्लियर हो गई, एंट्री, स्टॉप लॉस, टारगेट, तीनों चीज़ें क्लियर हो गई। Bearish trend, bull up trend, down trend और साइडवेज ट्रेंड, तीनों ट्रेंड के लिए अब मैंने स्ट्रेटजी बताई। ये तो हो गई एक सिंपल स्ट्रेटजी, ठीक है। अभी नेक्स्ट स्टडी स्ट्रेटजी और क्या हो सकती है इसकी Marubozu की, वो मैं आपको थोड़ा सा एडवांस चीज़ें सिखाऊँ, ठीक है।
मान लेते कि कोई ट्रेंड चल रहा है, अच्छा है, पॉजिटिव कोई भी ट्रेंड चल रहा है, और यहाँ कहीं जैसे कि ये जो स्विंग हाई इसके आसपास एक ब्रेकआउट लेवल है और यहाँ कहीं से एक क्रॉस करके एक बड़ी रेड कैंडल ग्रीन कैंडल बनती है और इस लेवल को क्रॉस कर जाती है, ठीक है। एक पर्टिकुलर प्रीवियस जो भी आसपास का जो भी लास्ट स्विंग हाई है उसको एक बड़ी ग्रीन कैंडल के साथ अगर प्राइस क्रॉस करती है तो उसके बाद हम बाई के लिए प्लान कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि प्राइस एक चल रही है यहाँ से और ये जो भी लास्ट स्विंग लो बना और यहाँ का ही एक बड़ी ग्रीन कैंडल, ठीक है, ये एक बड़ी ग्रीन कैंडल बनी, तो ये जो लास्ट स्विंग हाई है इसको प्राइस ने ब्रेक किया, ब्रेक किया यानी कि इस कैंडल में ब्रेक करके इसके ऊपर क्लोजिंग दे दी, ठीक है। तो हमारी एंट्री प्राइस हो जाएगी इसके आसपास एंड स्टॉप लॉस हो जाएगा समवेयर अराउंड यहाँ पर एसएल, एंड यहाँ से हमारा टारगेट होगा मिनिमम वन इस टू टू, ठीक है, वन इस टू टू तक का टारगेट हमारा इजीली हो सकता है यहाँ तक टी, ठीक है। ये एक नई स्ट्रेटजी, इसका भी एग्जाम्पल मैं आपको दिखाऊंगा। एग्जाम्पल जब आप देखोगे तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा। काफ़ी एक जो स्विंग ट्रेडर जो होता है, अगर डेली टाइम फ्रेम पर इस टाइप की कैंडल मिलती है और आप स्विंग ट्रेड उसको करते हो तो काफ़ी अच्छा पैसा आपको कम पीरियड, कम टाइम में काफ़ी अच्छा पैसा आपको मिल सकता है। वन इस टू टू भी हिट हो सकता है, कभी वन इस टू थ्री भी हिट हो सकता है, ईजिली आपको पैसा मिल सकता है, ठीक है। अगेन ये स्ट्रेटजी थोड़ा सा उससे डिफरेंस, जो भी मैंने इससे पहले वाली बताई थी उससे थोड़ा सा डिफरेंस वाली ये स्ट्रेटजी है। आई होप कि आपको समझ में आया होगा, ठीक है। सेम चीज़ मैं अगेन आपको सेल के लिए दिखाऊंगा, ठीक है। ये मैंने बाय के लिए भी आपको दिखाया, अब सेल के लिए दिखाया। जैसे कि प्राइस नीचे की तरफ आई है, थोड़ा सा ऊपर बाउंस किया यहाँ तक और फिर से एक बड़ी रेड कैंडल यहाँ पर बन गई। इस तरीके से एक बड़ी रेड कैंडल बनी और जो प्रीवियस जो भी स्विंग लो था उसको प्राइस ब्रेक कर चुकी है। यहाँ पर अगर उसको ब्रेक कर दिया, उसके नीचे क्लोजिंग दे दिए, तो यहाँ पर इसके हाई के ऊपर मेरा एसएल हो जाएगा एंड यहाँ पर मेरा एंट्री प्राइस हो जाएगा और यहाँ से जो प्राइस नीचे की तरफ आएगी तो यहाँ तक मेरा टारगेट हो जाएगा। टारगेट मिनिमम वन इस टू के लिए हम प्लान करेंगे, ठीक है। तो ये दो दो स्ट्रेटजी मैंने अभी आपको दिखाई है, ठीक है। एक बुल बुल के लिए, सॉरी अप ट्रेंड के लिए और एक डाउन ट्रेंड के लिए दिखाई, एंड जो साइडवेज जो फर्स्ट वाली दिखाई उसके अलावा एक ये जो स्ट्रेटजी जो स्विंग हाई जो ब्रेकआउट ले रही है, जो कि वो तो सपोर्ट लेकर ऊपर की तरफ आ रही है रीटेस्ट वाली, और ये जो एक ब्रेकआउट वाली स्ट्रेटजी, दोनों स्ट्रेटजी, ठीक है। आई होप कि ये चीज़ें क्लियर होगी। अब इनके एग्जाम्पल हम कुछ देखेंगे, उसके बाद इसके जो आने वाले पॉइंट है उनको हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलिए कुछ एग्जाम्पल अब हम देख लेते हैं। ओके, सो हम आ चुके हैं बिटकॉइन के चार्ट के ऊपर। डेली टाइम फ्रेम का चार्ट लगा है। यहाँ पर हम कुछ एग्जांपल देख लेते हैं जो हमने स्ट्रेटेजी बनाई है उसके हिसाब से हम स्ट्रेटेजी के हिसाब से हमारी चीज़ें काम करेगी या नहीं करेगी, उसके लिए कुछ एग्जांपल देख लेते हैं। तो सबसे पहले मैं एक अप ट्रेंड वाला एग्जांपल यहाँ पर लेना चाहूँगा। यहाँ पर देख सकते हो प्राइस में मैंने ऑलरेडी एरो करके रखा है, प्राइस कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ जा रही है। तो एक बुलिश ट्रेंड के लिए हम किस तरीके से ट्रेड ले सकते हैं, जो कि दोनों स्ट्रेटेजी मैंने बुलिश के लिए बताई है और दोनों स्ट्रेटेजी के एग्जाम्पल मुझे यहीं पर दिख रहे हैं, इसलिए मैंने यहाँ पर ये चार्ट यूज़ किया। तो यहाँ पर देख सकते हो जो मैंने सेकंड टाइम आपको स्ट्रेटेजी बताई थी कि, कि जब भी प्राइस एक Marubozu candle previous swing high को ब्रेक करके उसके ऊपर क्लोजिंग दे तब वहां पर हम एक ट्रेड ले सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो क्या हुआ, Previous swing high somewhere around यहाँ पर था, इस लेवल के आसपास रेड एरो लगा लेता हूँ, इस लेवल के आसपास था। उसके बाद फाइनली एक बिग ग्रीन कैंडल आई एंड इसको क्लोज करके इसके ऊपर क्लोजिंग देती। और यहाँ पर देख सकते हो इसकी वीक ऑलमोस्ट न के बराबर, बहुत छोटी सी वीक ऊपर और नीचे की तरफ देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर एक कंफर्मेशन होता है कि Marubozu कैंडल है, प्लस इसका वॉल्यूम देखोगे नीचे में as compare to previous candle volume काफ़ी अच्छा वॉल्यूम है। थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूँ, यहाँ पर देख सकते हो काफ़ी अच्छा वॉल्यूम देखने को मिला प्रीवियस कैंडल के हिसाब से। तो यहाँ पर एक ब्रेकआउट हुआ है, ब्रेकआउट के बाद यहाँ पर एक अच्छे वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट हुआ, एक बिग Marubozu कैंडल के साथ ब्रेकआउट हुआ, तो यहाँ पर हम एंट्री ले सकते हैं, ठीक है। तो एंट्री पॉइंट हमारा समवेयर अराउंड हो गया। इसी कैंडल के हाई के ऊपर हम एंट्री लेंगे, जो कि मैं आपको दिखा चुका हूँ। स्टॉप लॉस इसी कैंडल के लो के नीचे हमारा स्टॉप लॉस रहेगा एंड हम प्लान करेंगे target one is to two, one is to three कितना मिल सकता है, मिनिमम वन इस टू टू के लिए प्लान करेंगे। तो क्या इसमें वन इस टू टू हमारे हिट हुआ? तो डेफिनेटली हमारा यहाँ पर one is to two easily hit हो गया, ठीक है। थोड़ा टाइम जरूर लगा है, लेकिन डेफिनेटली वन इस टू टू हमारा यहाँ पर कंप्लीटली इजीली यहाँ पर हमारा हिट हो चुका है, ठीक है। तो इस तरीके से हमको प्लान करना है। तो पहला एग्जांपल हमको एक बुलिश के लिए मिल चुका है, जहाँ पर एक ब्रेकआउट, जो सेकंड स्ट्रेटेजी मैंने आपको सिखाई थी, जब प्राइस ब्रेकआउट करके उसके ऊपर क्लोजिंग दे देती उसके लिए स्ट्रेटेजी, ठीक है। अभी इसी में सेकंड स्ट्रेटेजी का एग्जाम्पल भी मुझे मिल गया है, जो कि एक रीटेस्ट वाला है। जब प्राइस एक हायर हाई बना रही होती तो उसके लो के आसपास जब एक Marubozu कैंडल देखने को मिलती है तो वहाँ पर हम इसको बाय कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसे कि देख सकते हो प्राइस कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ मूव कर रही, जो पहला एक पहले एक रेजिस्टेंस लेवल था यहाँ पर, अब वो एक सपोर्ट बन गया और सपोर्ट के आसपास मुझे एक बिग ग्रीन कैंडल, ठीक है, यहाँ पर देख सकते हो अगेन एक बिग ग्रीन कैंडल देखने को मिली। तो इस स्विंग हाई के ऊपर मैं बाय करूँगा, सॉरी इसको हटा देता हूँ, ओके। तो इस स्विंग हाई के आसपास मेरी बाय प्राइस होगी, इसी कैंडल के नीचे मेरा स्टॉप लॉस होगा यहाँ पर एंड उसके बाद यहाँ से हमारा टारगेट होगा मिनिमम वन इस टू टू हम प्लान कर सकते हैं। तो इसमें अगर आप देखोगे तो डेफिनेटली वन इस टू टू हमारा इस कैंडल के आसपास हिट हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पर दोनों चीज़ें हमारा जो मैंने दोनों दोनों स्ट्रेटजी इसके इसके थ्रू जो दोनों स्ट्रेटजी बताई है वो दोनों स्ट्रेटजी में हमारे टारगेट यहाँ पर इजीली हिट हो रहे हैं अप ट्रेंड के अंदर, ठीक है। ये अप ट्रेंड वाली स्ट्रेटजी जो कि बुलिश बुलिश जो हमको Marubozu कैंडल देखने को मिलती है उसके लिए ये दोनों स्ट्रेटजी एंड दोनों काफ़ी अच्छी तरीके से वर्क कर रही है। सेम एक और एग्जांपल, अनदर एग्जांपल देखेंगे। यहाँ पर अगेन एक सपोर्ट के आसपास एक बिग ग्रीन कैंडल एंड यहाँ पर एक बड़ी Marubozu कैंडल देखने को मिली, यहाँ पर भी हम बाय कर सकते हैं, स्टॉप लॉस इसी कैंडल के लो के नीचे एंड यहाँ से भी हम वन इस टू टू के लिए प्लान करेंगे तो वन इस टू टू हमारा इजीली इसके अंदर भी हिट हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से प्लान करेंगे। यहाँ पर अगेन मुझे एक Marubozu कैंडल देखने को मिली एंड यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर शायद हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ है, क्या हुआ देख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो हमारा एसएल हिट हो चुका है, ठीक है। अगेन उसके पीछे मल्टीपल रीज़न है, इसके लिए एसएल हिट हुआ, क्यों हुआ उसके पीछे का रीज़न, लेकिन ऐसा नहीं है कि एसएल हिट नहीं होंगे, डेफिनेटली आपके एसएल भी हिट होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर इस कैंडल के अंदर, इस ट्रेड के अंदर डेफिनेटली हमारा एसएल हिट हुआ, ठीक है, टारगेट हिट नहीं हुआ, एसएल हिट हो गया, ठीक है।
तो I hope कि ये चीज़ आपको समझ में आ रही है। अगर अप ट्रेंड के अंदर दिख रहा है तो ज़्यादातर टाइम आपके टारगेट हिट होंगे। अगर डाउन ट्रेंड है तो डाउन ट्रेंड के अंदर अगर ऐसे बुलिश कैंडल आप लोगे तो आपका स्टॉप लॉस हिट हो हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर जो सेकंड मैंने लास्ट वाला जो आपको बताया इस लेवल के आसपास, तो यहाँ से थोड़ा ट्रेंड रिवर्सल देखने को मिल चुका है। यहाँ से थोड़ा सा डाउन ट्रेंड ऐसा लग रहा है कि यहाँ से डाउन डाउन ट्रेंड हो सकता है, इसकी वजह से हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ। उसके बाद एक डाउन ट्रेंड के अंदर जो है मार्केट चला गया, ठीक है। तो दोनों स्ट्रेटजी के यहाँ पर एग्जांपल मैं दे चुका हूँ। चलिए थोड़ा अभी नेगेटिव के लिए देख लेते हैं, सेल साइड के लिए, कि जहाँ पर एक डाउन ट्रेंड हो और वहाँ पर हमको किस तरीके से ट्रेड मिल सकता है, ठीक है। उसके लिए थोड़ा हम एग्जांपल देख लेते हैं अभी। ओके, तो यहाँ से देखोगे इस लेवल से, टॉप लेवल से कंटिन्यूसली हमको एक गिरावट देखने को मिल रही है। इस लेवल से देखोगे कंटिन्यूसली हमको गिरावट देखने को मिल रही, तो यहाँ पर कहीं Marubozu कैंडल देखने को मिलती है और सही लेवल के आसपास मिलती है तो हम इसमें शॉर्ट के लिए प्लान करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले एक कैंडल मुझे ओके, तो यहाँ पर अभी तक मुझे नहीं मिली, यहाँ पर एक कैंडल देखने को मिली। ओके, सो यहाँ पर देख सकते हो एक big red candle previous swing low, ये जैसे कि previous swing low somewhere around यहाँ पर एक सपोर्ट लेवल था। ओके, छोटा सा सपोर्ट लेवल था, इस लेवल के आसपास जो यहाँ पर देख सकते हो इस सपोर्ट को इसने ब्रेक किया, ब्रेक करने के बाद नीचे क्लोजिंग दे दी, ठीक है। तो उसके बाद हम इस लेवल के आसपास शॉर्ट कर सकते हैं इसको, यहाँ पर हम शॉर्ट करेंगे इस लेवल के आसपास एंड स्टॉप लॉस इसी कैंडल के हाई के ऊपर, एंड उसके बाद जो है यहाँ से हमारा टारगेट हो सकता है मिनिमम वन इस टू टू के लिए हम प्लान कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखोगे ईजिली हमारा टारगेट हिट हुआ, क्योंकि ये एक डाउन ट्रेंड के अंदर चला गया था स्टॉक और उसके बाद सॉरी ये क्रिप्टो करेंसी, और उसके बाद देखोगे तो कंटिन्यूसली जो है हमारा यहाँ पर वन इस टू टू काफ़ी थोड़ा टाइम ज़रूर लगा, लेकिन डेफिनेटली काफ़ी अच्छा टारगेट हमारा यहाँ पर हिट हुआ है, ठीक है। तो एक चीज़ आपको पता चली कि डाउन ट्रेंड के अंदर अगर आपको ऐसी बेरिश Marubozu, अब यहाँ पर कौन सी कैंडल है, ये बेरिश Marubozu, ठीक है। यहाँ पर देखते हो, यहाँ पर देखने को मिली बेरिश Marubozu. इसके अलावा और कहाँ पर देखने को मिली, एक यहाँ पर देख सकते हो एक इंपॉर्टेंट रजिस्टेंस लेवल के आसपास मुझे एक बिग रे, बिग रेड कैंडल देखने को मिली। तो अगेन इसको हम शॉर्ट कर सकते हैं। ये जो हमारी फर्स्ट जो स्ट्रेटजी थी कि प्राइस एक इंपॉर्टेंट लेवल के आसपास आए, वहाँ पर हमको शॉर्ट के लिए मिले, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो इस लेवल के आसपास मुझे शॉर्ट के लिए मिली एक रजिस्टेंस लेवल के आसपास, एंड उसके बाद देखोगे आसपास तो यहाँ पे, यहाँ से भी हमारा one to two target easily hit हो चुका है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको चीज़ों को प्लान करना होता है, कौन से ट्रेंड में कहाँ पर आपको ट्रेड करना है, ये चीज़ आपको पहले पता होनी चाहिए। अगर बिना पता कि आप डायरेक्टली कहीं पर भी आप किसी भी कैंडल को ट्रेड कर रहे हो तो आपका लॉस हो सकता है। तो आपको ये चीज़ का पता काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है कि ये चीज़ का पता हो आपको कि कहाँ पर आपको ट्रेड लेना चाहिए। जैसे यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर भी अगेन एक रेड Marubozu, उसके बाद एक टारगेट यहाँ पर भी ईजिली हिट हो गया, ठीक है। I hope कि ये एग्जाम्पल्स आपको समझ में आए होंगे। कुछ और एग्जाम्पल अगर आप देखना चाहते हो तो डेफिनेटली मैं और एग्जाम्पल आपको दिखा सकता हूँ। जैसे कि मैंने बैंक निफ्टी का चार्ट यहाँ पर लगाया है। ओके, अपने चार्ट के अंदर अगर हम देखें कहाँ पर मुझे देखने को मिला कुछ, तो यहाँ पर देख सकते हो एक Marubozu हमको यहाँ पर बाय के लिए मिली है। जैसे कि प्राइस देख सकते हो एक इंपॉर्टेंट लेवल को क्रॉस कर चुकी है। ये एक परफेक्ट ट्रेड है, ठीक है। इसको बोलते हैं परफेक्ट ट्रेड की जो क्लोजिंग प्राइस है समवेयर अराउंड हमारी एंट्री प्राइस के आसपास ही होनी चाहिए। इसको मैं हटा देता हूँ। ओके, ओके, जो ब्रेकआउट हुआ है ब्रेकआउट के जस्ट आसपास ही इसने क्लोजिंग दी एक बड़ी रेट, बड़ी ग्रीन कैंडल के साथ, इतनी बड़ी ग्रीन कैंडल Marubozu कैंडल, उसके बाद यहाँ से टारगेट हमारा easily one is to two, almost one is to two हमारा यहाँ पर हिट हो चुका है, ठीक है। तो इस तरीके से हमको प्लान करना है। इसी कैंडल के लो के नीचे स्टॉप लॉस, ब्रेकआउट जो सेकंड वाली स्ट्रेटजी जो लास्ट स्विंग हाई को ब्रेकआउट करेगी, उसके बाद हमारा one is to one is to three plan कर सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से हम चीज़ों को प्लान करना है, ठीक है। आई होप कि ये पॉइंट आपको समझ में आया होगा किस तरीके से ट्रेड करना है। यहाँ पर अगेन मुझे एक और Marubozu कैंडल देखने को मिली, जैसे यहाँ पर देख सकते हो प्राइस नीचे से ऊपर की तरफ आ रही है और यहाँ पर एक बिग बिग ग्रीन कैंडल, ठीक है। कंपेयर कैसे करना है कि ये बड़ी ग्रीन कैंडल है, उसके पीछे की कुछ कैंडल्स को आप देख सकते हो। यहाँ पर कैंडल की साइज़ देखो कितनी छोटी कैंडल की साइज़ है और यहाँ पर एक बड़ी ग्रीन कैंडल की साइज़, यानी कि इससे कम, इससे पता क्या चलता है कि यहाँ पर बायर्स अग्रेसिव हो चुके हैं एंड ये जो मार्केट को ऊपर लेके जा सकते हैं। उसके बाद देखो वन इस टू टू से भी ज़्यादा हमारा रिस्क रिवॉर्ड बना एंड यहाँ पर भी ये सेकंड वाली जो स्ट्रेटजी बताई है लास्ट स्विंग हाई को ब्रेक करे, तो यहाँ पर लास्ट स्विंग हाई था समवेयर अराउंड, यहाँ पर ये स्विंग हाई को इसने ब्रेक किया, क्लोजिंग दी, उसके बाद देख सकते हो प्राइस कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ चलती गई, ठीक है। तो इस तरीके से मैं कुछ एग्जाम्पल आपको दिए, आई होप कि ये चीज़ आपको समझ में आई होगी, ठीक है। चलिए अब स्लाइड के ऊपर चलते हैं, वहाँ पर देखते हैं कि नेक्स्ट और क्या चीज़ें हमको देखने को मिल रही है, ठीक है। स्ट्रेटजी के हिसाब से सारी चीज़ें प्लान करके हम चीज़ों के एग्जाम्पल देख चुके हैं, ठीक है, किस तरीके से ये काम करेगी। दोनों स्ट्रेटजी के मैं एग्जांपल आपको दे चुका हूँ। चलिए अभी नेक्स्ट स्लाइड ले, देख लेते हैं, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट मैं एक बार पॉइंट को डिस्कस करने वाला हूँ, जिससे कि आपको इस स्टेट से रिलेटेड जितने भी क्यूरीज होगी सारी क्यूरीज सोल्व हो जाएगी। आ, कैसे ट्रेड करना है, कब ट्रेड करना है, कहाँ ट्रेड करना है, सारी चीज़ें वन बाय वन क्वेश्चन के थ्रू हम इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो ऊपर में जो पॉइंट जो मैंने हेडलाइन डाली है वो भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, important key point about Marubozu, ठीक है। तो सो Marubozu के लिए जो की पॉइंट है वो हमको देखने की क्या क्या चीज़ें काम करेगी, कब काम करेगी, कैसे काम करेगी, ठीक है। तो पहली चीज़ है ट्रेंड। ओके, पहला क्वेश्चन आता है कि ट्रेंड कौन सा होना चाहिए। जैसे कि हम बाय के लिए अगर ट्रेंड कोई ग्रीन कैंडल हमको देखने को मिली, ग्रीन Marubozu देखने के लिए मिली, तो उसके लिए ट्रेंड कौन सा होना चाहिए। सबसे पहला जो ट्रेंड होना चाहिए वो है अप ट्रेंड, ठीक है। यानी कि अप ट्रेंड के अंदर कहीं पर Marubozu देखने को मिली समवेयर अराउंड यहाँ पर इस लेवल के आसपास हमको देखने को मिल रही है, या फिर कुछ टाइम पीरियड कहीं पर वेट करने के बाद एक सडन एक ब्रेकआउट ले और यहाँ पर एक बिग Marubozu कैंडल देखने को मिले इस लेवल के आसपास। जैसे कि इस लेवल के आसपास जो ब्रेकआउट वाली जो सेकंड स्ट्रेटजी यहाँ पर ब्रेकआउट लिया, उसके बाद प्राइस ऊपर की तरफ निकल गई, ठीक है। तो इस तरीके से हम बाई के लिए प्लान कर सकते हैं। साइडवेज मार्केट में कहीं पर भी रेंज ब्रेकआउट हो, किसी भी रेंज ब्रेकआउट बड़ी कैंडल के साथ हैवी वॉल्यूम के साथ हो, तो वहाँ पर हम ट्रेड कर सकते हैं, ठीक है। तो बाई के लिए मैंने रेंज बता दी, अप ट्रेंड होना चाहिए, डाउन ट्रेंड के अंदर बाई के लिए आपको प्लान नहीं करना है, वहाँ पर आपको सेल के लिए दे, देखना है, ठीक है। अभी सेकेंड ट्रेंड जो बेरिश ट्रेंड के लिए अगर मैं देखूँ, बेरिश जो Marubozu कैंडल बनती है उसके लिए हम सेल के लिए प्लान करेंगे। कौन सा लेवल होना चाहिए, ये वाला एरिया होना चाहिए, यानी कि एक लास्ट जो भी स्विंग हाई बनेगा उसके अंदर जो भी स्विंग हाई बनेगा उसके आसपास अगर मुझे यहाँ पर बड़ी Marubozu कैंडल देखने को मिलती है, बेरिश Marubozu कैंडल, तो यहाँ पर मैं शॉर्ट के लिए प्लान करूँगा। या फिर किसी भी स्विंग हाई को ब्रेक करे, जैसे कि एक तो टाइम कुछ टाइम वेट किया और यहाँ पर एक बड़ी स्विंग हाई, एक स्विंग हाई को इसने ब्रेक किया, इंपॉर्टेंट लेवल को ब्रेक किया और उसी के आसपास ब्रेक करने के बाद उसी के आसपास क्लोजिंग दी। ऐसा नहीं कि बहुत दूर उसकी क्लोजिंग है, बहुत ज़्यादा ऊपर क्लोजिंग है तो प्रॉब्लम हो जाएगी। लगभग उसी के आसपास जो स्विंग हाई जो क्रॉस कर रहा है उसी के आसपास क्लोजिंग दी, तो वहाँ पर हम इसको शॉर्ट कर सकते हैं। जैसे कि अभी लास्ट मैंने बैंक निफ्टी वाला जो लास्ट एग्जाम्पल दिया है उसको एक बार वापस देख सकते हो कि उसके जो स्विंग हाई है उसी के आसपास इसने क्लोजिंग दी है, ठीक है। चलिए ट्रेंड आपको पता चल गया। एंड साइडवेज के अंदर आपको बाय और सेल दोनों के लिए मिल सकता है, पर एक बड़ी रेंज होनी चाहिए, ऐसे छोटी रेंज के बीच में नहीं, बड़ी रेंज के अंदर मिले तो वो अच्छा आएगा, ठीक है। अभी चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि व्हेन सो नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमको देखने को मिल रहा है, ट्रेंड वाला कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि व्हेन दिस स्ट्रेटजी वर्क्स, ये कब काम करेगी? ये काम करेगी बाय वाली काम करेगी अप ट्रेंड के अंदर, बेरिश जो Marubozu वो काम करेगा सेल डाउन ट्रेंड के अंदर, और बाकी साइडवेज के अंदर दोनों ही काम कर सकती है। कभी स्टॉप लॉस होगा कभी टारगेट होगा, इस तरीके से काम चलेगा, ठीक है। तो साइडवेज के अंदर हमको ज़्यादा प्रीफर नहीं करना है, अप ट्रेंड के अंदर बाई के लिए प्रीफर करना है, डाउन ट्रेंड के अंदर सेल के लिए प्रीफर करना है, ठीक है। चलो कब काम करेगी बता चुका हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि व्हेन इट डजेंट वर्क, कब काम नहीं करेगी, ठीक है। कब काम नहीं करेगी? अगर आप डाउन ट्रेंड चल रहा है और आपको कहीं पर भी Marubozu दिख रही है, यहाँ कहीं पर भी बीच में कहीं पर भी बायो के लिए Marubozu दिख रही है, तो उसको बाय करोगे तो चांसेस आर वेरी हाई कि स्टॉप लॉस हिट हो जाए, ठीक है। और अप ट्रेंड के अंदर आप कहीं ये से अप ट्रेंड चल रहा है उसके अंदर बेरिश Marubozu यहाँ पर दिखे, यहाँ पर दिखे, कहीं पर भी बेरिश Marubozu दिख रहे हो तो वहाँ पर आपके स्टॉप लॉस हिट होने के चांसेस ज़्यादा है, ठीक है। नेक्स्ट ट्रेंड है कि मिस्टेक वी मेक. मिस्टेक हम क्या करते हैं, हम क्या करते हैं कि ज़्यादातर हमारी जो प्रॉब्लम होती है कि वो हम पता नहीं होता हम कहाँ पर ट्रेड करना है, ठीक है। इसको अगेन इस पॉइंट को मैं काफ़ी बार क्लियर कर चुका हूँ, पिछले दो वीडियो के अंदर काफ़ी अच्छे से कवर कर चुका हूँ, तो इसमें थोड़ा सा बेसिक बताऊंगा मैं, ओके। तो यहाँ पर देख सकते हो मिस्टेक क्या करते हैं, हमको एक बार फाइंड आउट करना है एरिया ऑफ वैल्यू, ठीक है। एरिया ऑफ वैल्यू अगर हम फाइंड आउट करते हैं, ये जो मिस्टेक वाला है ये इसी पॉइंट से रिलेटेड है, ये जो एरिया ऑफ वैल्यू लिखा है इसी से रिलेटेड पॉइंट है, ठीक है। तो अगर आपको पता है कि एरिया ऑफ वैल्यू क्या है, ये सारे जो candlestick pattern जो हम फाइंड आउट करते हैं कौन से एरिया पे ये काम करते हैं, कहाँ पर इनको फाइंड आउट करना चाहिए, एक्चुअल इन candlestick pattern की वैल्यू किस लेवल के आसपास होती है, कहाँ पर किस एरिया के आसपास इनकी वैल्यू होती है, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। अगर ये चीज़ आपको पता है तो आप इजीली इनको ट्रेड कर पाओगे, नहीं पता है तो नहीं, नहीं कर पाओगे। तो डेफिनेटली आपको एरिया ऑफ वैल्यू, जैसे कि एक साइडवेज ट्रेंड के अंदर एरिया ऑफ वैल्यू क्या होता है, ये होता है, ठीक है, जो मैं सर्कल्स करके दिखा रहा हूँ ये सारे होते हैं एरिया ऑफ वैल्यू। इसी इन्हीं लेवल के आसपास कोई भी बुलिश या बेरिश ट्रेंड हमको देखने को मिले, सॉरी कोई भी बुलिश या बेरिश candlestick pattern देखने को मिले तभी हमको ट्रेड करना होता, अदरवाइज बीच में कोई भी पीरियड के अंदर, जैसे ये जो पूरा पीरियड दिख रहा है, ये बड़ा जो सर्कल मैं बता रहा हूँ, ये जो बड़े पीरियड के अंदर यहाँ पर भी कहीं आपको Marubozu दिखे, कोई भी हैमर दिखे, शूटिंग स्टार दिखे, कुछ भी दिखे, तो यहाँ पर आपको ट्रेड करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर ट्रेड करोगे तो आपका फेल ही होना है ट्रेड, वो पास नहीं होगा।
आपको हमेशा एरिया ऑफ वैल्यू जो मैंने छोटा छोटा सर्कल्स दिखाए इन लेवल्स के आसपास अगर कोई भी बुलिश या बेरिश आपको जो candlestick pattern देखने को मिलता है तब आपको उनको ट्रेड करना है। जनरली हम ये नहीं करते, हम कहीं पर भी ट्रेड करने लगते हैं, ये हमारी मिस्टेक होती है काफ़ी ज़्यादा बड़ी। एंड इस एरिया ऑफ वैल्यू को पिछले दो वीडियो से मैं काफ़ी अच्छे तरीके से कवर कर चुका हूँ, तो उन वीडियोस को अगर नहीं देखा तो डेफिनेटली इस वीडियो के बाद में आप उन वीडियोस को ज़रूर जाके देखें, ताकि आपकी जो कॉन्सेप्ट, सारे कॉन्सेप्ट क्लियर होने बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट और, और नेक्स्ट पॉइंट को डिस्कस कर लेते हैं। एक बार मैं सारी चीज़ों को रिमूव कर देता हूँ यहाँ से। ओके ओके तो नेक्स्ट पॉइंट क्या मिस्टेक हो गया, when when to avoid this strategy, कब अवॉइड करनी है, यानी कि कोई किसी एरिया से आपकी बाइंग प्राइस से काफ़ी ज़्यादा दूर चली जाए, ठीक है। मान लेते कि हम सेकंड वाली स्ट्रेटजी यूज़ कर रहे हैं, यानी कि एक स्विंग हाई के आसपास, ब्रेकआउट के आसपास हम यहाँ पर एक Marubozu कैंडल देखने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, इस लेवल के आसपास। तो ये जो कैंडल है समवेयर अराउंड मैंने क्या बताया, इस लेवल के आसपास ही क्लोजिंग होनी चाहिए। ये जो ब्रेकआउट ले रहा है इस ब्रेकआउट के आसपास क्लोजिंग करके फिर ऊपर की तरफ निकले बाय करेंगे। और मान लेते कि ये प्राइस जो है एक स्विंग हाई के आसपास इतनी बड़ी दूर कैंडल बनी, यानी कि ये जो हमारी यहाँ थी और प्राइस हमको एंट्री मिल रही है, अब यहाँ पर स्टॉप लॉस यहाँ पर और टारगेट वहाँ से थोड़ा सा ऊपर जाएगा, फिर नीचे आ जाएगी प्राइस। तो एक बहुत बड़ी जब कैंडल बन जाए जो कि हमारी जो लास्ट स्विंग आई है उसको ब्रेक करने के बाद बहुत दूर चली जाए, तब उनको अवॉइड करना होता है, ठीक है। और बिना वॉल्यूम वाली, अगर कहीं पर आपको कैंडल तो बड़ी दिख रही है लेकिन वॉल्यूम आपको नहीं दिख रहा है तो वहाँ पर भी जनरली आपको अवॉइड करना होता है। अगर वॉल्यूम नहीं दिख रहा है, जैसे प्राइस तो ऊपर गई लेकिन वॉल्यूम कुछ भी नहीं दिख रहा है, तो आपको उनको अवॉइड करना है, ठीक है। एंड एंड रैंडमली ट्रेड नहीं करना है, पहले प्लान के साथ ट्रेड करना, बिना स्ट्रेटेजी के ट्रेड करोगे तो डेफिनेटली वो आपको प्रॉब्लम करेगी। तो when to avoid ये सारी चीज़ें, ठीक है। एरिया ऑफ वैल्यू ऑलरेडी बता चुका हूँ। And this this not holy grail. तो एक चीज़ जो इंपॉर्टेंट है कि कोई भी चीज़ हम सीखते हैं इसका मतलब ये नहीं कि वो हंड्रेड परसेंट काम करेगी, ठीक है। This is not a holy grail, यानी कि कोई होली ग्रेल नहीं है, ठीक है। ये प्रोबेबिलिटी है, कभी काम करेगी कभी काम नहीं करेगी, तो कभी स्टॉप लॉस हिट होंगे तो हमको चीज़ों को एक्सेप्ट करना पड़ेगा। अगर स्टॉप लॉस हिट हो रहा है और हम एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है हमारे साथ। तो स्टॉप लॉस हिट हो रहा है तो वहाँ पर हमको लॉस लेके निकलना भी होता है। जनरली क्या होता है, स्टॉप लॉस जब हिट होता है तब हमको देखने को लगता है कि बहुत बड़ा लॉस हो रहा है, हम, हम थोड़ा उसको वेट करते वेट करते वो लॉस जो और भी बड़ा हो जाता है। तो जब स्टॉप लॉस हिट हो तब स्टॉप लॉस के साथ हमको रेस्पेक्ट करके उसको एग्जिट करना है, ठीक है। तो इस तरीके से हमको काम करना है, चीज़ों को इस तरीके से हमको देखना है। I hope कि ये पूरे पॉइंट आपको, ये सारे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो होते हैं किसी भी स्ट्रेस स्ट्रेटजी से रिलेटेड होते हैं, वो सारे क्वेश्चन मैं सोल्व करने की हर वीडियो के अंदर कोशिश करता हूँ। इस वीडियो के अंदर भी I hope कि मैंने सारे क्वेश्चंस कवर किए, कब काम करेगा, कैसे काम करेगा एंड कब आपको अवॉइड करना है, क्या अवॉइड नहीं करना है, सारे एग्जाम्पल और भी मैं दे चुका हूँ, काफ़ी अच्छे एग्जाम्पल मैं आपको दे चुका हूँ। अब आपका काम है कि आप और भी एग्जाम्पल फाइंड आउट करो, इन स्ट्रेटेजी को टेस्ट करो, कहाँ पर काम करेगी कहाँ पर नहीं करेगी, और आपको क्या लगता है, क्या मैंने आपको सही बताया गलत बताया, तो आप मुझे कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। आपको क्या लगता है, आपके पास कोई और नई स्ट्रेटजी हो आप हमारे साथ शेयर कर सकते हो। आपको कुछ और और पर्सपेक्टिव हो चीज़ों को देखने का तो वो भी आप हमारे साथ कॉमेंट्स बॉक्स में शेयर कर सकते हो, वहाँ पर मैं आपका रिप्लाई करूँगा। कहीं पर आपको डाउट रह जाता है तब भी आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं, मैं वहाँ पर आपका रिप्लाई करूँगा, ठीक है।
तो ये सारे डाउट्स आपके क्लियर हो चुके होंगे एंड प्रॉपर स्ट्रेटजी मैंने आपको समझा चुका हूँ। एंड अब आपको इनको अप्लाई करना है, इंप्लीमेंट करना है, इनको ट्रेड करना है, प्रैक्टिस करना है, जिससे कि आप चीज़ों पे कन्विक्शन आ पाएगा एंड लाइव मार्केट में इन सारी चीज़ों को आपको देखना है, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही एंड मिलते हैं इस सीरीज के नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ताकि जब नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो तब उन चीज़ों को देख पाओगे। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट बात, इस सीरीज के जो पहले जो चार वीडियो अपलोड हो चुके हैं उन वीडियो को एक बार आप जरूर देख लेना, ताकि इस सीरीज का कोई भी कॉन्सेप्ट आपका बाकी नहीं रह जाएगा। कैंडल स्टिक से एक भी कैंडल स्टिक से रिलेटेड एक भी क्वेश्चन आपका बाकी नहीं रहना चाहिए, कोई भी डाउट नहीं रहना चाहिए, ठीक है। कोई भी डाउट रह जाता है आप मुझे कमेंट्स में जरूर बताएं, मैं सारी चीज़ों को कवर करूँगा, ठीक है। तो मिलते हैं इस सीरीज के नेक्स्ट वीडियो में।